मेटे शुरुवात करते हैं Current Affairs की और आज 10 का जो बकाया है उस बकाया को पूरा कर लेते हैं 10 अगस्त और 11 अगस्त तो 10 अगस्त के उपर बात करेंगे आज आज का Current Affairs तो Current Effects का पहला टॉपिक है 2014 में जो शेर की गन्ना हुई थी शेर से मेरा ताथपर क्या है? लॉइन 2014 की शेर की गन्ना के नुसार भारत में कुल शेरों की शंख्या 674 है इन में से 523 गुजरात में है यानि 2014 लॉइन सेंसर कंसीडर देर आर 674 लॉइन इंडिया अमंग देम 523 लॉइन ओनली इन गुजरात एस्टेट इस्पैसली गीर फॉरेस्ट ध्यान दे शेरों का जो संख्या कम हो जाती है उसके पीचे दो बड़े खत्रे हैं पहला पॉचिंग यानि शिकार कर लेना तो शिकारियों से इसे बचाना दूसरा केनाईन डिस्टेंपर केनाईन डिस्टेंपर केनाईन का मतलब दात है उसके दात में ऐसी बिमारी पकड़ती है कि धीरे धीरे वो खाने की स्थिती में कुछ नहीं रहता और भूखे दम तोड़ देता है तो किनाइन डिस्टेंपर ये बिमारी तो लॉइन के लिए दो बड़े खत्रे हैं किनाइन डिस्टेंपर बिमारी और पोचिंग ये ध्यान में रखना है अब आईए अफरिका के 26 देशों से समय के साथ सीह यानि लॉइन यानि शेर विलुप्ध हो चुका है विश में 20,000 ठीक है न जो है लॉइन है लेकिन इंडिया में कितना है वो आपके सामने में है गुजरात के पांच शेर ठीक है अभ्यारन घीर है एक, घीर रास्ट्रिये दो, पनिया ती, ठीक है मिट्टिया चार और घिरनार है अब है लॉइन सफारी, इटावा यूपी, सिवन लॉइन कहने का मतलब है कि यही कैनाई डिस्टेंपर बिमारी से कहीं शेर विलुप्त न हो जाए इस ख्याल से 20 साल पहले जो कुछ सोचा गया उसके तहट कुनो पालपूर या पालपूर, शेवपूर, मद्यप्रदेश और उत्तर प्रदेश की इटावा में लाइन सफारी की अस्थापना की गई और यहां गीर फॉरेस से कुछ लाइन को ट्रांसफर करके इटावा, लाइन सफारी और कुनो पालपूर में रखी गई जहां ब्रीडिंग हो रही है और आगे बढ़ रहा है ताकि कभी किसी छेत्र विशेश में कोई बिमारी आए और सारे शेर खत्म न हो जाए बचा रही ताकि एकोलोजी डैमेज ना हो अब हम स्रिलंका के उपर फोकस कर रहे है स्रिलंका important है क्या तो समझे स्रिलंका 9 संसदिये चुनाव 5 अगस्त को संपन हुआ स्रिलंका में वहां की पारलियमेंट के People's Representative House जिसे पारलियमेंट के नाम से जाना जाता है उसके लिए चुनाव हुए 5 अगस्त को 7 अगस्त को इसकी गिंती हुई और 8 अगस्त को जीते हुए कैंडिडेट के तौर पर जो सबसे बड़ी पार्टी बनी इसके तहत प्रधान मंत्री महिंदा राजपक्षे शपत लिये शपत दिलाने वाले उनके छोटे भाई राश्ट पती गोटा बाया राजपक्षे ने सबस दिलाई ये राजनिती के इतिहास में मेरा ख्याल है ये पहली घटना होगी जब छोटा भाई सहोधर बरे भाई को शपत दिला रहा है प्रधान मंत्री के तौर पर और प्रधान मंत्री के तौर पर बड़ा भाई शपत ले रहा ये यूनिक बात होगी जहां तक मेरी जानकारी है इस खयाल से ये सवाल भारी है बनेगा सवाल बड़े भाई 74 वर्षिये महिंदा राजपक्षे प्रधान मंत्री के शपत लिया है और एतिहासिक बहुत मंत्र में शपत लिया है चौथी बार इन्होंने प्रधान मंत्री का शपत लिया है दो बार महिंदा राजपक्षे राश्ट पती भी रह चुके है याद रखेगा उनको श्रिलंका की राजनिती में आए पचास वर्ष भी पूरे हुए है इनके पिताजी भी यहां के प्रधान मंत्री रह चुके थे ये महिंदा राजपक्षे स्रिलंका फिल्म इंडस्ट्री में हीरो भी रह चुके थे राजनिती में पचास वर्ष 24 वर्ष की उम्र में 1970 में पहली बार ये सांसत बने थे ठीक है मंदिर राज महा विहार आये केलानिया नियर कॉलंबो में इन्होंने शपत गरहन शवारों का आयोजन करवाया इनकी पार्टी को स्रिलंका पिपल्स पार्टी कहते हैं जो 225 कुल सीटों में से 145 सीट कर पूर्ण बहुमत प्राप्त करके अपनी सरकार बनाये हैं दोत याहे बहुमत को इन्होंने प्राप्त किया है अब आईए अगले सवाल पर ध्यान दे डिजीज फीमेल कंसर्ड एक डिजीज है जो महिलाओं से रिलेटेड है जैनेको PCOS आज कल ये बिमारी बहुत आम है महिलाओं में बहुत बढ़ रहे हैं और महिलाओं से तात पर जो अन्मेरीड गर्ड्स हैं उनके भी और मैरीड विमेन के भी गाइनको रिलेटेड है महिला संबंदित बिमारी को मेडिकल की भाषा में गाइनको लौजी गाइन को कहते हैं तो PCOS बिमारी है Polistic Ovarian Syndrome मैंने क्या कहा Polistic Ovarian Syndrome ये इसका नाम है अब आईए 20% रचस्वला इस तरियों को ये बिमारी होती है यानि जो गर्ल्स मेंसिस, मेंसुरेशन पिरियेड में आ गई है यानि 11-12 साल के बाद से लेकर के 50 साल के दर्मियान उनको ये बिमारी जो होती है तो 20% ऐसे पेसेंट है जो इस उम्र के है रचस्वला उम्र की है अंडासे में जो Ovarian होता है अंडासे में एक ठीक है गाठ बन जाती है गिल्ड बन जाती है मासिक धर्म अरनियमित हो जाता है जो periods होते है वो उसका time चक्र जो है time cycle बिगड जाता है कभी दो महिने पर, कभी तीन महिने पर, कभी चार महिने पर ये होता है कभी महिने में दो बार हो जाता है यानि इंफिनाइट हो जाता है टाइम टेबल का जो सकल है वो डिस्ट्वाइ हो जाता है सिर्खे बाल जढ़ते हैं सिर्खे बाल जढ़ते हैं शरीर में बाल ज्यादा होता है जिससे मर्दों को ज्यादा बाल होता है तो सरीर में बाल ज़ादा होता है और सिर के बाल ज़ड़ते है नर हार्मोन का आस्तर गर्वधारन से ठीक है मतलब गर्वधारन में दिक्कत करता है यानि क्या है मेल हार्मोन जो होती है वो बढ़ जाती है जिसकी वज़ा से जो प्रिग्नेंसी कंसीव करने में दिक्कत होती ह शूगर, BP, blood pressure, cholesterol के बढ़ने से हिर्दय रोग बढ़ने का खतरा है शूगर, cholesterol, BP के बढ़ने से heart disease बढ़ने का खतरा बना रहता है तो यह है PCOS, polycystic ovarian syndrome यह बिमारी एक common है यह धान रखना है fast food खाने से कहरें कि यह भी एक कारण है और hormonal change होते हैं ऐसे धेड़ सारे कारण बताएगे next, हम बात करें next topic महारास्ट रखन मेराथन, hilly area, 140 rare, species of the butterfly identified कहने का मतलब है महारास्ट का एक जगह है माथे रन, यह हिल्ली एरिया है tourist place है, छोटे लाइन की गाडियां चलती है narrow gauge train वहाँ दौरती है tea estate है, beautiful place है और हम चाहते कि UNESCO में लिस्ट हो जाए, आवेदन दिया हुआ है तो माथे रन में, हिल्ली एरिया में 140 rare type के butterfly के species मिले है यह important है, अब आए next books, R.A.W. RAW, A History of India's covered operations by Yatish Yadar Research and Analysis Wing हमारा एक organization है जो 21st September 1968 में established हुआ था Mr. Kaur was the first director general in the time of Indra Gandhi यह हमारा external spy agency है आज भी काम कर रहा है बीच में जंता दल की सरकार मुराजी देशाई की सरकार आने से बीच में यह 3-4 साल के लिए बंद रहा पर इसे reintroduce, re-establish कर दी Indra Gandhi राव बहुत यह smart institution है spying को लेकर के तो इस से related जो है एक यतीश यादव रहे जो राव से related है उन्होंने किताब लिखी RAW, A History of India's Covert Operation तो यह ध्यान रहा है next COVID-19 death USA में देखते हैं 2,00,000 को पार कर गया Brazil में 1,00,000 को पार कर गया और हम 35,000 से प्लस में चल रहे हैं ठीक है ना, खट चले हमें बस आकड़े आगे बढ़ाते जाने वो देखना है अब आईए अफगानिस्तान अफगानिस्तान से कुछ understanding वाली बाते हैं अफगानिस्तान में एक परिशद होती है जिसे लोया जिर्गा कहते हैं क्या कहते हैं लोया जिर्गा A traditional अफगान meeting of tribal elders of near about 200 tribes चिफेंट अफगानिस्तान में 200 से ज़्यादा कबीले हैं हर कबीलों का अपना सरदार होता है तो कबीलों के सरदारों से निर्मित एक संगठन है जिसे लोया जिर्गा कहते हैं इस लोया जिर्गा कबीलों के संगठन में परिशग में काउंसिल में लंभग 200 प्लस मेंबर हैं जो अपने अपने कबीले के सदस्य हैं ध्यान दे लोया जिर्गा बहुत इंपॉर्टेंट है UPSC में कई बार पूछा है भले अफगानिस्तान में लोकतांत्रिक सरकार अधिक्षे परनाली विवस्था दिखती है पर वहाँ आज भी वहाँ की जो सरकार है प्राइमिनिस्टर राश्पती CEO जो है तो PM का पोस्ट होता नहीं है Chief Executive Officer का पोस्ट होता है पिछले करीब साथ सालों से तो वो जो भी फैसले लेंगे अगर देश के हित में तो कही न कहीं उन्हें लोया जर्गा से डिरेक्ट इंडरेक्ट अबुमती लेनी पड़ती है चीजों को पास करवाना पड़ता है That is the importance of लोया जर्गा and sometimes asking questions and UPSC चलिए बात करें 11th of August की 11th of August की बात कर रहें ये आपका finished now 11th of August 2020 अब इसकी बात करेंगे गौर फर्माना है Hong Kong की बात करें वहाँ पे एक newspaper है Apple Daily Apple Daily newspaper है Hong Kong से निकलती है this newspaper always applying their voice against Chinese Communist Government for their illegal attitudes and laws passing यानि ध्यान रहे Hong Kong में एक अख़बार है जिसका नाम है Apple Daily जो actually Chinese Communist Government के खिलाफ उनके रूल उनके नितियों जो गलत लगते हैं उसके खिलाफ बात करती है इस वज़े से ये अभी अभी बंद किया गया है इसके मालिक को arrest किया गया है it's a good question not but understanding how it's going on in China अबाये बेलारूस की बात करे as you know that Bela Roos a good country of Europe Eastern part it's border with Russia that's in 1991 separated from USSR Bela Roos capital is Minsk here recently a president's election held president's election held second time and the second time sitting president Alexander Lukas Neko again win with the good voting system but 80 percent vote he get and become third time president of but the opposition's leader a lady who was English professor come to fight election but just getting nine percent vote in that respect she claimed that there are something wrong in voting system but as she know the question is very powerful man of Lukaseno she fled away to other country in Poland but the wrestling is going on continue agitation is going on continue in Minsk now I have to talk LIC of India life insurance corporation of India unveils campaign to revive lapsed policy a scheme to remain in force till October 9 2020 without any pending penalty and medical certificates कहने का मतलब ये है कि LIC of India जो भारत का एक जीवन विवान का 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 काम करने वाली कंपनी है जो पूरे लाइफ इन सोरेंस का बिजनेस है इंडिया में उसका 68% business LIC के थूरू होता है इस कोरोणा में कई लोग ने अपनी policies को regular maintain नहीं किया time पर जो है premium नहीं दिये उनका जो है बहुत सारा damaging control करना है तो LIC ने एक campaign शुरू किया है कि आप विदाउट गिवें दर एनी certificates of medical certificates and any penalty you can again regularize your policy till 9th of October 2020 यह है क्योंकि अगर आप एक बार भी irregular हो जाते हैं तो तीन महिने तक अगर आप नहीं देते हैं premium तो irregular हो जाने के बाद आपको medical certificate और penalty दोनों भरनी पढ़ती है देनी पढ़ती है लेकि इस बार कोरोणा की वज़े से यह कहा गया कि 9 October तक अब without penalty and without depositing of the medical certificates you can do that यह चीज़े चल रही है चली अब बात करते हैं सड़क ट्रांस्पोर्ट मिनिस्ट्री नों क्यार रोड ट्रांस्पोर्ट मिनिस्ट्री अंडर दपी-म G.S.Y. प्राइम मिनिस्टर फिके ना ग्रामिन सड़क योजना फेस थर्ड दोज विलेज इस पॉपलेशन अंडर 500 हैं तो बी कनेक्ट विद दा स्वैल रोड पक्की रोड से उसे जोड़ना है बाइदवे फेस थरी तक हम देखते हैं 98.5 परसेंट जो विलेज हैं इंडिया के वो कनेक्ट हो चुके हैं 1000 पोपलेशन तक 500 के उपर पोपलेशन तक कनेक्टेट हैं पर जिस गाओं में 500 या उसे नीचे के पोपलेशन हैं उसमें कुछ परसेंट डेर परसेंट लगभग 18,000 गाओं के आसपास रह गए थे उसको ही कनेक्ट करना है as we know that phase 4 अब 250 से कम आबादी वाले गाओं को पक्की सड़कों से जोड़ा जाएगा प्राइम मिनिस्टर ग्रामिन सड़क योजना के तहट that's called the all weather road 2020-21 से 2027-28 तक ये है इसके तहट 48,130 बस्तियों को जोड़ा गया phase 3 के तहए और अब कुल मिला करके जो बच गया वो 18,000 उसको जोड़ा जाएगा simply जो है प्राइम मिनिस्टर ग्रामिन सड़क योजना के तहट फेज 4 के तहट बचे हुए 48,000 गाओं जिनकी आबादी 500 से नीचे है और 2500 के बीच में उसे पकी सड़क से औल वेदर रोड से जोड़े जाने का काम शुरू हो चुका है चाइना ने 11 अमेरिका के नेताओं पर प्रतिबंद लगा दिये हैं जो हॉंग कॉंग के मसले में इंटर्फियर कर रहा है या किसी तरह का स्टेट्मेंट या प्रपोजल आगे बढ़ा रहा है या कई न कई हॉंग कॉंग कोंग के लोगों को उकसा रहा है अपने statement से इस तरह कि कोई भी American leaders जो है ऐसी पहचान 11 लीडरों की हुई है और उन लीडरों को प्रतिबंदित कर दिया गया है कि आप हॉंग कॉंग नहीं आ सकती ये मतलब है अब आईए अन्वान निकोबार group of island high speed internet service से जुड़ चुका है 10 अगस 2020 को इसका उधगाटन भी Mr. Modi ने किये virtual video conferencing से मदराज से लेकर अन्वान निकोबार तक जो एक C cable बिचाया गया है ठीक है इध्याम रखिएगा इस बात की उन्होंने चर्चा देखते 2018 की थी कि C cable का काम चल रहा है और अन्वान से high speed से अब internet से वा मिलती रहेगी direct connect madras to ये shortest route था तो madras से अन्वान निकोबार को जोड़ा गया है C cable से और जिस दिन देखेंगे हम अन्वान से Singapore में जोड़ जाएगा तो पूरे worldwide में हम फिर से circulate हो जाएगे अब आईए capital fiber C cable चन्नाई टू अंडमान ये optical fiber बिछाया गया तो optical fiber था C cable था और चन्नाई से अंडमान को बिछाया गया तोटल डिस्टेंस इस 2312 किलोमेटर लगवग 2312 किलोमेटर ठीक है यह याद रखेगा अब आएए प्रोजेक्ट कोस्ट 1224 करोर रूपे Submarine Optical Fiber Cable Project के तति यह किया गया अब इसका जो है देखते हैं profit क्या होगा तो अंडमान निकोबार में सुराज दूइप है हैवलॉप दूइप है इसके अलावदा कमोड़ता दूइप है कार निकोबार है रंगत है Greater Nicobar है Little Alman है Andman है Port Blair है यह सभी जो है 400 GB per second के speed से जोड़ गए जया देखिए उत्री और मद्ध Andman जो है में एक road भी बनने जा रहा है C पे bridge पे road बनेगा जो दोनों को जोड़ के रखेगा और वहाँ पर Andman में हमारा National Highway संख्या 4 है जिसके वाइडाइजेशन चौरी करण वाइडनिंग किया जा रहा है तो आपसे कुछ एगा National Highway 4 कहा है धन्दमान में है ठीक है यह याद रखेगा अब है Port Blair Airport वीर सावरकर एरपोर्ट के रुपे जाना जाता है और इसकी बारोशो यात्रियों के आवन की छमता को बढ़ाया जाना है कि एटे टाइम बारोशों से ज़्यादा यात्रियों की छमता हो तो वीर सावरकर एरपोर्ट कहा है Port Blair में है यह भी धैम रखेगा अब आईए अब हम बात करते है केरला केरल के पतनमतिट्टा में रिभर पंबा नदी पंबा डैम है वाटर स्वार्टेज कैपैसिटी जो है प्रेजेंट में उसका जो इस्थिती है उसके उपर चर्चा में है लेकिन ये आपके लिए मैं ही पुछेगा जो केरला से रिलेट करते है उनकी लिए सवाल है अब है United Nation Security Council प्रेजेंट्स चेर्मेन सिंस जून वालकन बाज़खीर फ्रॉम टर्की रिमेंबर जो चेर्मेन है वो टर्की का है जिसका नाम है वालकन बाजकीर ते वालकन बाजकीर जो है टर्की का ध्यान वे रखे वो अभी पाकिस्तान के दोरे पर आए और तुर्की जो है इसलामी देसों का आजकल रहनुमा के तोर पर उभर रहा है और इससे कई ने कई पाकिस्तान की तबियत खराब हो रही है कि वो लीडर या मैं सौधी अरग को ये लोग पीछे छोड़ रहे हैं ठीक है मलेशिया आगे बढ़ने की कोशिश में और इरान अपना सियाओं का लीडर्शिप लेने की कोशिश में हमें सब बना रहे हैं तो पाकिस्तान ने जो है बोजाकीर को है आप लोग खुद सुल जाएए I would not like to be take interest in Kashmir in that respect बात उल्टी पड़े एक्चुली वो यातरा पर आने ही वाले थे कि हमारे विदेश मंतराले के प्रवक्ता ने अच्छा एक statement जारी किया था कि हम उमीद करते हैं कि जो बोजागीर है वालकन बोजागीर अपने निर्दे के जमीन के नीचे जो underground water है वो थोड़ा contaminated है किस से fluoride से एक्चली पर लिटर ठीक है 1 mg से ज्यादा होने पर स्वास्थ के लिए fluoride हानी का रग है it is harmful for health if per liter 1 mg is more than fluoride in ground water or water बिमारी इसे होती है floresis इसे दात खराब हो जाते हैं सरने लगता है गलने लगता है हड़ियां टेडी मिड़ी होती है disforming of bone होता है और handicapness विकलांगता बढ़ जाती है fluoride test just in 3 seconds एक कीट तयार किया गया है जिसमे fluoride पानी में है या नहीं 30 seconds में हो जाएगा तो ये याद रखिएगा तो fluoride एक बिमारी है इस पर हमेशा competition world में सवाल आता है now I have to talk about Manipur I'm talking about Manipur Manipur में BJP government won't trust motion confidence motion 60 seats 28 votes Manipur में क्या होता है कि अभी करीब एक महिने पहले जो कुछ विधायक Congress से BJP में जॉइन करके Manipur में BJP की सरकार को strength किया था वो विधायक नाराज हो करके क्यों कि मिनिस्ट्री में उत्रा seat नहीं मिली वो अलग कोहने की घोशना कर दिये तो Manipur में constitutional crisis आने की संभाव ना थी तुरंत इसे अमित शाहची ने इन चारों को special chartered plane से बुला दिल्ली आजाई ये बात करते हैं क्या problem इन लोगों को बढ़िहां से सम्झा दिया गया कि क्या problem है नहीं है और फिर वापस गया और चार दिन के बाद उन्होंने कहा कि trust vote में हम जीत गे जो उन सम्झा लोगों ने vote दे दिया कि ठीक है तो government is going on याद रखेगा अभी अभी वीजेपी ने किस राज में अपना trust motion यानि confidence motion हासिल किया है तो आप क्या हो लेंगा money vote 60 seats है तो एक seats तो चले गया आपकी किसमे जो speaker होगा तो 59 बचा तो बहुमत किस से होगा 28 से लेकिन 4 को बैठा दिया कि तुम लोग वोटी नहीं कर गए side हो तो 28 से बहुमत बनाए जित लिए चले अब बात करते हैं ठीक है अध्यान दीजे अगला है 11th August 1908 आवर यंगेस्ट मार्टिर्स खुदिराम्बोस अफ़ एज 19 हैंग तिल डेथ यानि 11 अगस्ट तो 1908 में हमारे सबसे कम उमर के जो वीर थे शहीद थे शहीद खुदिराम्बोस उनका फासी की सजा सुनाई गई थी तब उनकी उमर 19 वर्स थी पीज़ खुदिराम्बोस किंग्स फोर्ड जज हत्याकान मुझपरपुर में उस जज को मारने का आसफल प्रयास इन्होंने और इनके साथ प्रफुल चाकी ने मिल के किया ध्यान देंगे प्रफिशर इमरान डॉक्टर है हमारे प्रफिशर इमरान डॉक्टर साब है जब्रे में एक खास नस की खोच की अब इतने दिन से मनुष्ट के उपर रिसेंट चल रहा है कितने नस हैं कहा है पर पहली बार वर्ल्ड में इन्होंने एक जब्रेक में नस्की खोज किए जिसका नाम इन्होंने Nobel Aberrant, Mandibular Engle Foreman नाम दिया है इसे चिकतितिये भासा में निचले जब्रेक को इसको फॉर्मेन कहा जाता है तो फॉर्मेन में एक नया नस वेजल्स हो जा गया है आपके लिए कोई इंपॉर्टेंस नहीं होगा कहीं इंपॉर्टेंस हो अब आईए NGT ने UP के 650 100 मिल को लाइसेंस रद कर दिया जहां पे बड़ी-बड़ी लकडियां टिंबर की कटिंग होती है प्लाइवूड वगरा सा इसको 100 मिल केते हैं लकडी मिल लकडियों को चीरने का काम फरनीचर का काम होता है तो नियर बाउट 650-100 मिल लकडी के मिल को National Green Tribunal ने बंद कर दिया है लाइसेंस उसका चीन लिया है स्टॉप कर दिया गया है उत्तर पुदेश में लगभग 639 मसल्स भी होते हैं हमारे बड़ी में छोटे बच्चों की गिता में 650 मसल्स कहते हैं यहाँ 650-100 मिल है याद रखिया स्रिलंका इसके बारे में बात हो गए अब आए 11 अगस्ट 1961 ठीक है दादर नागर हावेली merged in India तो 1961 में दादर नागर हावेली merged किया गया था गोवा दादर नागर हावेली दमन्दियो ठीक है अब आए सौधी पेट्रोलियम कंट्री अरामाको जो उसकी कंपनी है ठीक है कीन इंट्रेस्टेट टू इन्वेस्ट मनी इन रॉलाइन स्पेट्रोलियम ठीक है एक कॉश्चन है कोई बड़ी बार सर्विस क्रेडिटिट के लिए अब पाँच वर्स का मिनिमम सर्विस होगा अब यह जब सरकारी नौकरी पाते हैं तो पेएसकेल के साथ कहते हैं कि ग्रेडिटी भी मिलती है तो याद रखते हैं ग्रेडिटी क्या होती है तो ध्यान में रखना है कि जब हम किसी कंपनी में काम करते हैं और पाँच साल तक काम कर चुके होते हैं उसके बाद अगर हम कंपनी से निकाले जाते हैं या रिटाइर्मेंट होता है तो पांच साल जो हम काम किये हैं हर साल की जो तनखा है मतलब जो सैलरी है सैलरी का मैक्सिमम 20% हमें इंटेंसिव रुप में कुछ एक्स्ट्रा पैसा देगा ताकि लोयलिटी जो अफ सर्वेस तो आर्स तर कंपनी के ख्याल से उसको ग्रेचुटी कहते है तो जो नया कानून बना है उसमें दिया गया है कि किसी भी सुरत में ग्रेचुटी की रकम 20 लाक से ज़्यादा नहीं हो ठीक है तो ये चीज़ है मान लिजी कि हमारी सैलरी ठीक है 25,000 रुपया है तो 25,000 सैलरी हमारी है तो इसका मतलब हुआ कि हम सैलरी का 20% तो 5000 साल का ग्रेचुटी हो गया तो इस तरह से दिखा जए तो 12,500,000 की ग्रेचुटी हमको साल में मिली और हमने 5 साल काम करने के बाद छोड़ा है कंपनी तो 36,000,000,000 रुपय हमें ग्रेचुटी मिलेगी ऐसा हो तो ग्रेचुटी सरकारी नौकरी में ये जब आप रिटायर होते हैं पेंशन वगरा ये सब चीज़े मिलती है तो 5 साल कर जा लेकिन प्राइवेट जॉब में या एफिलेटेट जॉब में अब क्या होते हैं ग्रेचुटी प्रॉब्लम है लोग सर्विस बदल रहे हैं तो कहा गया कि 5 साल से पहले भी मिल सकता है 5 साल से और वो भी पर्मानेंट जॉब जो करते हैं उनके लिए होता है यानि कि नौकरी समाप्त होने पर अप्लाई करने के 30 दिन के भीतर मिलता है ग्रेचुटी फंड इंट्रेस्ट के साथ प्रते एक वर्स कुल सेलरी का 15 दिन की सेलरी प्रती वर्स के हिसाब से जोड़ कर दी जाती है ग्रेचुटी तो 15 दिन का सेलरी एक साल यानि अब समझे जब हम रिटायर करते हैं सरकारी नौकरी में तो जो भी हमारी सेलरी रही है उस सेलरी का देखिए अगर सेलरी 25 हजार है तो 15 दिन के सेलरी कितनी हुई देखा जाते हैं साड़े बारा हजार तो एक वर्स में साड़े बारा हजार अगर हमने 5 साल काम किया तो 12,5 लगभा कितना 70,000 रुपे हमें अलग से ग्रेचुटी के तोर पे भी मिलेगा यही है इसके लिए 5 साल लगातार एक ही कमपनी में काम किया हूँ यह जरूरी है इसको सरकार बदलने जारेगी 5 साल से पहले भी हो सकता और इस तरह से हमने जो है आपको 11 जो अगस्त है उसके बारे में बता दिया अब इससे ज़्यादा आज के संदर में नहीं है तो हम अपनी करेंट अफेस की क्लास जो आज हमने 10 और 11 पढ़नी थे वो पढ़ लिया अब हम जो है मंडे को मुलाकात करेंगे और हम 11 सागे 12 अगस्त के आस पास चलेंगे ठीक है तब तक के लिए हम चाहते हैं खुदा हाफीज